नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Smart Garden में। चलिए दोस्तों, ब्रह्मकमल प्लान्ट की अनबॉक्सिंग करते हैं। मैंने ये ऑनलाइन मंगवाया है और ऑनलाइन मुझे ये वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में पड़ा है। दोस्तों, ये प्लांट बहुत ज़्यादा शुभ होता है, तो इस प्लांट को हमें ज़रूर लगाना चाहिए। ये प्लांट शुभ होने के साथ-साथ इसमें बहुत ही सुंदर फूल खिलते हैं जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आपने कभी इमेज में देखा होगा ब्रह्मा जी को, तो वो जिस फूल पर बैठे रहते हैं वैसा ही फूल खिलता है। मैंने भी यूट्यूब वगैरह पर ही देखा है। जब तक हम अपने आसपास इस चीज़ को नहीं देख लेते तब तक थोड़ा यकीन करना मुश्किल हो जाता है, पर फिर भी दोस्तों यकीन तो करना होगा, क्योंकि ऑनलाइन जो मैंने ये प्लांट मंगवाया है ये अब वापस नहीं होगा, अब जैसा भी है। तो मुझे इसके प्लांट के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो देखते हैं किस तरह का ये प्लांट निकलता है। ये देखिए दोस्तों, ये पैकिंग वैकिंग सब बढ़िया है, लेकिन प्लांट तो मुझे अभी तक दिखा ही नहीं है। बहुत सी बार क्या हो जाता है कि हमें बेवकूफ़ बना दिया जाता है ऑनलाइन पर। ये देखिए, ये छोटी सी एक टुकड़ा है पत्ती का, ये देखिए मैं ढंग से दिखा भी नहीं पा रही। ये देखिए छोटा सा टुकड़ा है, अब इसमें क्या है मुझे पता भी नहीं है। चलिए दोस्तों, इसको हम report भी कर लेते हैं। लगभग पाँच छः दिन हो गए हैं मेरे घर पर ये रखे हुए। अब अब मैं इसकी रिपोर्टिंग करने वाली हूँ, क्योंकि मेरा जो है मन नहीं मान रहा है। मैं देखना चाहती हूँ कि इसके अंदर से जड़ें भी होती है कि नहीं। देखते हैं कैसा निकलता है। <laughs> बाहर आ गया है। ये देखिए, ये इस तरह से इसकी एक दो जड़ें निकली है। <laughs> पाँच सात दिन से तो पहले मैंने मंगवाया था, पाँच छः दिन मेरे घर रखा रह रह गया है। मतलब ये जड़ें मेरे घर पर ही बनी होगी इसमें। ये देखिए इस तरह से वन सेवेंटी फाइव में सिर्फ इतना सा टुकड़ा मुझे मिला है ब्रह्म कमल की पत्ती का। और इसकी जो मिट्टी है शायद इसी के पैसे मुझसे लिए गए हैं। मिट्टी अच्छी खासी भुरभुरी है। चलिए इसको ही आज हम report करेंगे, क्योंकि जो मिला है हम रिटर्न नहीं कर पाएँगे, रिटर्न का ऑप्शन नहीं था उसमें। कितनी छोटी सी पत्ती मुझे मिली है, टुकड़ा बोल सकते हैं, छोटा सा प्लांट बोलिए तो उसके लिए छोटा हम प्लांटर लेंगे। ढेर सारा ड्रेनेज बनाए हैं, कोई रिस्क नहीं लेना है। मैं भी फर्स्ट बार ही ग्रो कर रही हूँ, फर्स्ट बार ही रिपोर्टिंग कर रही हूँ। ड्रेनेज को अच्छे से कवर कीजिए। सिल्क कपड़ा कभी नहीं लेना है, हमेशा कॉटन कपड़ा लेना है। कॉटन कपड़े से पानी जल्दी बाहर आता है, सिल्क कपड़ों से पानी बाहर आता भी नहीं है।
हमेशा मैं वेस्ट मटेरियल का ही यूज़ करती हूँ। सूखी पत्तियाँ मेरे पास रखी है नीम की तो मैं उनको यूज़ कर रही हूँ जिससे कि फंगस वगैरह का डर नहीं होगा। साथ में थोड़े से केले के छिलके भी डाल रही हूँ। धीरे धीरे ये पत्तियाँ जो है डिकम्पोस्ट हो जाएगी, खाद का काम भी हो जाएगा और मेरा जो है लाइट वेट गमला भी रेडी होगा। और साथ में दोस्तों इससे प्लांट ख़राब होने के चांस भी नहीं होते हैं। तो मैं सूखी चीज़ आज यूज में ले रही हूँ। मुझे ये 175 का जो है प्लांट बचा के रखना है। मुझे देखना है कि ये किस तरह से ग्रो करता है, किस तरह से बढ़ता है, ये प्लांट सही भी है कि नहीं है। जो हमने मिट्टी निकाली थी वो भी हम इसमें दे डाल देंगे, जिससे कि ये छोटे से प्लांट को बुरा ना लगे। मतलब जो वातावरण हमें नर्सरी से जब प्लांट आता है उसका थोड़ा सा मिट्टी वगैरह वही यूज कर लेनी है। ये देखिए इस तरह से मिट्टी अच्छी भी है, भुरभुरी सी, एकदम से लाइट वेट। हल्के हाथों से जड़ों को बिना डैमेज किए हुए इस पत्ती को हमें रख देना है। मुझे थोड़ा सा शक हो रहा है इस प्लांट पर कि कहीं ये स्नेक्स प्लांट नहीं है, क्योंकि स्नेक्स प्लांट भी पत्तियों से ग्रो हो जाते हैं और उसकी पत्तियां भी ऐसी ही होती है। पर भरोसा तो मुझे करना ही होगा। देखिए दोस्तों, कभी भी ऑनलाइन आप परचेजिंग कर रहे हैं तो आपको उन पर भरोसा करना ही होगा, क्योंकि वो जो भेजेंगे, और मेरे पास तो कोई ऑप्शन भी नहीं था, मुझे मिल भी नहीं रहा था ये प्लांट। हल्का सा जो है एप्सम सॉल्ट में डाल दूँगी, जिससे कि जड़ें स्ट्रेस में ना जाए। हमेशा गार्डनिंग कर रहे हैं तो आप मैग्नीशियम सल्फेट ज़रूर रखिएगा, मतलब एप्सम सॉल्ट। अब ये सिर्फ गार्डन सॉइल है, सिंपल सी गार्डन सॉइल, कोई खाद वगैरह नहीं ले रही हूँ। मिट्टी गीली आपको इसलिए लगेगी क्योंकि कल ही बारिश आई थी, उसमें मेरी सारी मिट्टी भीग गई है। आ, मैंने इस सारी मिट्टी को, गमलों से निकली हुई मिट्टी को रिचार्ज कर लिया है। मेरे पास और कोई भी मिट्टी नहीं होती है। धूप में रखने से मिट्टी अच्छे से रिचार्ज हो जाती है। इसका जो फंगस वगैरह होता है, कीटाणु वगैरह होते हैं, सारे ख़त्म हो जाते हैं और मिट्टी वापस से रिचार्ज हो जाती है, उपजाऊ हो जाती है। तो सबसे बढ़िया तरीका है आपको मिट्टी उपजाऊ करने का, आप उसे अच्छी खासी आठ दिन तक की धूप में रखिए, बिल्कुल सूख जाए वो, तब आप वापस से उसको पानी में हल्का सा पानी छिड़क दीजिए और फिर देखिए दोस्तों, उसमें प्लांट लगाकर आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और इससे कोई फंगस वगैरह भी नहीं होता है। छोटी सी पत्ती है, अगर हम मग से नली से पानी देंगे तो ये जो पत्ती है जाने कहाँ जाएगी, तो शावरिंग से हम इसमें वाटरिंग कर देते हैं। अभी बाकी है आगे का काम, तो वो भी देख लीजिए क्या क्या मैं इस पर डाल रही हूँ, जिससे कि पौधे की बढ़त जल्दी हो। फंगस के लिए हल्दी पाउडर मैं यूज़ कर रही हूँ।
थोड़े से जो समुद्री घास से खाद बनती है, सीवीड्स, बहुत ही अच्छा होता है ये और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जो मैंने चीज़ें ली है उनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैं अपने प्लांट को बचाकर बचाना चाहती हूँ, मुझे ये प्लांट ग्रो करना है तो मुझे इन सब चीज़ों का ध्यान रखना होगा क्योंकि बार बार ये प्लांट मिलते नहीं है। ध्यान रखिए, मिट्टी के संपर्क में पत्ती का ऊपर सिरा नहीं आना चाहिए, वरना जो है प्लांट पूरा ख़त्म समझिए आप फिर। तो धन्यवाद दोस्तों, रिपोर्टिंग हो गई, अनबॉक्सिंग हो गई।